हेलो फ्रेंड्स, टेक्निकल ज्ञान चैनल में आप सभी लोग का स्वागत है। आशा करते हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, ये हमारा पार्ट थर्ड है 1000 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का। अगर आपने पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक होगा, दोनों पार्ट को आप देखिए। और आप लोग जानते हैं कि इस सीरीज़ को क्यों स्टार्ट किया गया है। आपका आने वाला एग्जाम है रेलवे का असिस्टेंट लोको पायलट और टेक्नीशियन के लिए, उसमें आपके ट्रेड से क्वेश्चन आएंगे। और इसके अलावा कोई भी आप इंडिया के ITI लेवल टेक्नीशियन की तैयारी कर रहे हो, किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप, जैसे कि DRDO गेल, भेल SAIL, ISRO हो गया आपका, DMRC हो गया, किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप ITI लेवल टेक्नीशियन की, तो उसके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। इसमें काफ़ी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस और आने वाले संभावित क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किए जाते हैं। तो चलिए हम वीडियो में देखते हैं किस प्रकार के हमने आज क्वेश्चंस इसमें इंक्लूड किए हैं और किस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे, स्टैंडर्ड माप को किस तापमान पर लेते हैं? तो वर्कशॉप में जब भी आप वर्क करते होंगे तो यहाँ पे स्टैंडर्ड पूछा गया है, जो मानक है आपका, उस स्टैंडर्ड माप को आप किस तापमान पर लेंगे जो मानक बनाया गया है। तो ऑप्शन नंबर ए है आपका 25 डिग्री सेल्सियस, बी है 30 डिग्री, सी है 20 डिग्री और सैंतीस है आपका यहाँ पे सैंतीस डिग्री सेल्सियस, डी ऑप्शन है। तो आपको इसमें से बताना है राइट आंसर का। तो इसमें इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, 20 डिग्री। आप स्टैंडर्ड माप को 20 डिग्री सेल्सियस पर लेंगे, ये स्टैंडर्ड माना गया है, मानक एक दिया गया है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किसी भी सुराख या पाइप के अंदर के किनारों की माप किस रूल से हम लेते हैं? यानी कि आपको किसी सुराख के अंदर किनारों की माप लेनी हो या अगर कोई पाइप हो उसमें अंदर होल्स हो, पाइप जानते ही हैं पाइप के अंदर होल्स होता है, इसमें बताने की ज़रूरत नहीं है। तो आप उसके किनारों की माप अगर लेना है आपको तो आप किस रूल का प्रयोग करेंगे? तो वहाँ पे आप जो रूल का प्रयोग करेंगे, क्या नैरो रूल्स का प्रयोग होगा या फ्लेक्सिबल स्टील रूल या श्रिंक रूल या हुक रूल? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो ऑप्शन नंबर डी होगा, वहाँ पे आप हुक रूल का इस्तेमाल करेंगे। तो आपको मैं बता देता हूँ, हुक रूल कुछ इस टाइप्स का होता है, देखिए ऐसे होता है, स्टील रूल्स के ही तरह होता है, लेकिन इसमें एक हुक्स लगा होता है। ये यहाँ पे इस हुक को किनारे पर फंसा दिया जाता है किसी भी सुराख के अंदर, उसके बाद हम इससे माप ले लेते हैं आसानी से। इसका माप हम आसानी से कैलिपर्स या जेनी कैलिपर्स, आउटसाइड कैलिपर पर भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, इस बात को ध्यान रखना है आपको, क्योंकि इसमें हुक लगा रहता है और लेग में इसमें सहारा मिल जाता है जेनी कैलिपर्स वगैरह को, तो आसानी से हम इसमें माप को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। तो हुक रूल्स ऐसे ही होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस रूल का इंच का साइज वास्तविक इंच से बड़ा होता है? यहाँ पे कुछ छोटा सा मिस्टेक हो गया दोस्तों, यहाँ पे आपको बड़ा ऐड कर लेना है। यहाँ पे आपसे ये पूछा गया है निम्न में से किस रूल का जो साइज होता है वो इंच का जो साइज होता है वो वास्तविक इंच से बड़ा होता है। उस रूल में वास्तविक इंच, जैसे कि आपका वास्तविक इंच इतने का है तो इस रूल में थोड़ा सा बड़ा रहता है इंच का साइज, ये पूछा गया आपसे। तो ऑप्शन नंबर ए है narrow rule, option number B है आपका flexible steel rule, option number C है आपका श्रिंक रूल और ऑप्शन नंबर डी है आपका हुक रूल। तो इसमें से आपको बताना है, तो इसमें से जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, श्रिंक रूल। श्रिंक रूल के बारे में आपको बता देते हैं। श्रिंक रूल्स का इस्तेमाल पैटर्न मेकर द्वारा किया जाता है। जब आ, किसी भी मेटल्स को जब आप वर्क करते हैं, जैसे कि किसी भी आकृति को ढालते हैं आप, तो मेटल को गर्म करते हैं। गर्म करने के उपरांत उसको किसी भी आकृति में ढाला जाता है, तो वहाँ पर जब वो मेटल्स गर्म होता है तो गर्म होने के पश्चात कुछ साइज बड़ा रखा जाता है, ताकि जब मेटल ठंडा हो, ठंडा होने के बाद वो सिकुड़ेगा तो वह अपने वास्तविक साइज में आ जाएगा। इसीलिए श्रिंक रूल का जो साइज होता है वो वास्तविक इंच से थोड़ा सा बड़ा रखा जाता है, बड़ा होता है। और इसका प्रयोग कौन किसके द्वारा किया जाता है, तो पैटर्न मेकर के द्वारा श्रिंक रूल का इस्तेमाल किया जाता है। इस बात को आपको ध्यान रखना है, अच्छे से रीड करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कम चौड़ी नालियों या खांचों की माप लेने के लिए कौन सा रूल प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है नैरो रूल, बी है फ्लेक्सिबल स्टील रूल, सी है श्रिंक रूल, डी है हुक रूल। किस रूल का आप इस्तेमाल करेंगे अगर आपको इस कंडीशन में आ, माप लेनी हो तो? तो यहाँ पे जो इस्तेमाल किया जाएगा दोस्तों वो नैरो रूल का इस्तेमाल किया जाएगा, narrow rule, option number A. Narrow rule के बारे में आपको बता देते हैं। नैरो रूल्स अपने स्टील रूल्स के ही समान होता है, लेकिन जो स्टील रूल की चौड़ाई होती है, मान लीजिए ये आपका स्टील रूल है तो नैरो रूल की चौड़ाई इससे थोड़ी सी कम होती है, यानी कि ये आपका ये नैरो रूल होता है आपका, इसकी चौड़ाई स्टील रूल की चौड़ाई की अपेक्षा कम होती है, इसकी चौड़ाई लगभग पाँच एम एम होती है बस। तो इसी प्रकार इसकी चौड़ाई कम होने के कारण हम किसी नाली, खांचों या संकरे जगह में जहाँ पे जगह कम होता है वहाँ पे हम नैरो रूल का इस्तेमाल करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। वक्राकार आकृति मापने के लिए कौन सा स्टील रूल का प्रयोग किया जाता है? वक्राकार आकृति मतलब कर्व्ड फेस, जैसे कि ये थोड़ा सा गोलाई में हो, ऐसे ऐसे माप जो लेनी हो आपको, तो वहाँ पे किस रूल का आप इस्तेमाल करेंगे? तो ऑप्शन नंबर ए है narrow rules, flexible steel rule, shrink rule या डी है हुक रूल। तो आपको किस रूल का इस्तेमाल आप करेंगे, इसका ऑप्शन बताइए आप। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो फ्लेक्सिबल स्टील रूल होगा। फ्लेक्सिबल स्टील रूल्स का मतलब क्या होता है कि थोड़ा सा इसमें लचीलापन होता है, ये इसको आप बेंड करेंगे तो ये टूटेगा नहीं और आसानी से कर्व सतह को आप मोड़ करके ऐसे माप को ले सकते हैं। फ्लेक्सिबल स्टील रूल्स आपका जो होता है यह स्टैंडर्ड स्टील रूल की ही तरह होता है। इसको स्प्रिंग स्टील की पतली पत्ती से बनाया जाता है, इसलिए इसमें लचकपन अधिक होती है, इसीलिए इसका हम जो प्रयोग करते हैं लचकपन के कारण इसका हम वक्राकार आकृति को माप लेने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। इस बात को आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे।
स्टील रूल प्रायः बनाए जाते हैं, तो जो स्टील रूल्स किस मेटल्स के मुख्यतः बनाए जाते हैं, क्या कास्ट आयरन से या माइल्ड स्टील से या स्प्रिंग स्टील से या हाई कार्बन स्टील से? तो जो स्टील रूल्स मुख्यतः बनाए जाते हैं दोस्तों वो स्प्रिंग स्टील से बनाए जाते हैं। इसका जो राइट आंसर होगा वो स्प्रिंग स्टील होगा। अब स्प्रिंग स्टील से मुख्यतः क्यों बनाया जाता है? इस स्टील रूल में जो क्रोमियम, स्प्रिंग स्टील में क्रोमियम और निकिल मिलाकर इसको बनाया जाता है, यही मुख्यतः होता है स्टैंडर्ड स्टील रूल का मानक। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। इसके अतिरिक्त हाई कार्बन स्टील के भी स्टील रूल बनाए जाते हैं, लेकिन जो मुख्यतः होता है वो आपका स्प्रिंग स्टील ही होता है। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। चलिए अपना नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम देखेंगे, स्टील रूल पर इंच के प्रत्येक खाने को कितने बराबर भागों में विभक्त किया जाता है? तो एक बट्टा दो इंच या एक बट्टा चार इंच में, सी ऑप्शन है एक बट्टा आठ इंच में, डी ऑप्शन है एक बट्टा आठ इंच में। क्वेश्चन को दोबारा समझ लीजिए। इसमें आपसे ये पूछा गया है कि जो स्टील रूल्स होता है, जैसे कि ये आपका स्टील रूल्स है, ये आपका एक इंच हो गया, ये दो इंच हो गया, ये तीन इंच हो गया और ये आपका चौथा इंच हो गया। तो आपसे ये पूछा गया है कि एक खाने को कितने बराबर भागों में विभक्त किया जाता है। तो आपका यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो एक बटा चौंसठ इंच होगा। यानी स्टील रूल के इंच के खाने को, एक इंच के खाने को एक बटा चौंसठ इंच के बराबर भागों में विभक्त किया जाता है, इसलिए एक खाने का मान एक बटा चौंसठ इंच हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। स्टील रूल का अल्पतमांक होता है, तो स्टील रूल का अल्पतमांक बताना है आपको। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे है zero point zero one M M, zero point zero two M M या zero point zero five M M या zero point five M M. तो आपको यहाँ पे राइट आंसर बताना है, तो राइट आंसर होगा इसका option number D. Steel rule का अल्पतमांक जो होता है दोस्तों वह zero point five M M होता है, यानी कि एक बटा दो एम एम। इससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, एक बटा दो एम एम। चलिए अब एक बटा दो एम एम क्यों होता है इसके बारे में आपको हम बता देते हैं। स्टील रूल्स आपने देखा होगा, इस प्रकार का स्टील रूल होता है, एक साइड इंच का निशान बने होते हैं और एक साइड एम सेंटीमीटर के। तो जो ये सेंटीमीटर का निशान होता है, ये सेंटीमीटर हो गया आपका, तो मान लीजिए एक सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर। तो जब ये एक सेंटीमीटर को दस बराबर भागों में विभक्त किया जाता है, जैसे हमने अभी आपको बताया इंच को एक बटा चौंसठ इंच के बराबर भागों में विभक्त किया जाता है एक खाने को, उसी प्रकार एक सेंटीमीटर को दस बराबर भागों में विभक्त किया जाता है। तो एक खाने का मान जो हो जाता है आपका एक एम एम हो जाता है और एक एम एम को एक बटा दो एम एम में विभाजित किया जाता है। तो उसी प्रकार जो इंच का एम एम साइज में जो अल्पतमांक हो जाता है वो एक बटा दो एम एम हो जाता है। यानी हम एम एम में स्टील रूल के द्वारा जो मिनिमम माप, कम से कम माप ले सकते हैं वह एक बटा दो एम एम की माप ले सकते हैं या zero point five M M की माप ले सकते हैं। इसी प्रकार आपसे इंच में भी पूछा जा सकता है, तो इंच में आपका हो जाएगा एक बटा चौंसठ इंच। क्यों हो जाएगा? क्योंकि एक इंच का जो होता है उसको एक बटा चौंसठ इंच के बराबर भागों में विभक्त किया जाता है, तो एक खाने का मान एक बटा चौंसठ इंच हो जाता है। उसी प्रकार हम जो मिनिमम माप लेंगे इंच में वो एक बटा चौंसठ इंच लेंगे, ले सकते हैं स्टील रूल्स। तो यही स्टील रूल का अल्पतमांक हो जाता है एम एम में और इंच में। तो इस बात को आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। और आपको मैं बता दूँ कि ये जो स्टील रूल्स हैं, ये ITI के लगभग सभी ट्रेड में इस्तेमाल किए जाते हैं। सभी ट्रेड में ये एक टूल्स है, तो आपके सभी ट्रेड्स में ये क्वेश्चन आ सकता है, इसलिए मैंने इसको इंक्लूड किया है। तो आपको फॉरगेट नहीं करना है और अपने नोट्स में बनाकर अच्छे से इसको रीड करना है और इसको फॉरगेट नहीं करना है, तो इसलिए मैंने इसको इंक्लूड किया। उसके बाद एक छोटी सी जानकारी और आप लोग को देनी है। बहुत सारे अभ्यर्थी को ये नहीं मालूम होता है कि रूल और स्केल में अंतर क्या होता है, तो इसको मैंने अलग से इंक्लूड किया है कि रूल और स्केल में हम अंतर जानते हैं। आप कहीं भी किसी भी वर्ड का इस्तेमाल कर देते हैं तो ये गलत होता है। देखिए, रूल का प्रयोग हम वर्क करते समय, वर्कशॉप में जब हम आप जॉब को बनाते हैं तो जॉब की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई या कोई भी मशीनिंग क्रिया करते हैं, वहाँ पे आप जॉब को काटने पीटने नापने वगैरह का माप करके जो भी वर्क करते हैं तो वहाँ पे जो इस्तेमाल होता है रूल, उसको हम रूल कहते हैं। जो मापने के लिए आप साधन इस्तेमाल करते हैं उसको हम रूल कहते हैं। लेकिन जब आप इंजीनियरिंग ड्राइंग में या किसी भी प्रकार का आप अपने वर्क बुक पे आप ड्राइंग बनाते हैं या रेखा चित्र बनाते हैं तो वहाँ पे आप जो माप लेने के लिए इस्तेमाल करते हैं वहाँ पे स्केल का प्रयोग किया जाता है, तो उसको हम स्केल बोलते हैं। तो ड्राइंग बनाने में स्केल का इस्तेमाल किया जाता है और आप वर्कशॉप में रूल का इस्तेमाल करते हैं। तो ये सबसे बड़ा फैक्ट है, इसको आपको भूलना नहीं है। इस जानकारी को पूरे यूट्यूब पे सर्च कर लीजिएगा, कहीं पे भी नहीं मिलेगा आपको। तो चलिए, आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और दोस्तों एक निवेदन है, आप लोग वीडियो को शेयर नहीं करते हैं तो काफ़ी कष्ट की बात होती है। वीडियो बहुत मेहनत से और परिश्रम से मैं बनाता हूँ आप लोग के लिए, तो कृपया आप इस सपोर्ट करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों के साथ शेयर करिए। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक भी कर दीजिएगा। और इसी प्रकार के सीरीज को आप पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि अब मैं कोई भी वीडियो डालूंगा अगर बेल आइकन पे आपने प्रेस किया है तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा सबसे पहले और उस वीडियो को आप देख सकते हैं। तो चलिए, अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब चैनल को करना ना भूलें। धन्यवाद, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सीरीज में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।